क्या आप नई गाड़ी लेने का सोच रहे हैं और कंफ्यूज हैं कि कौन सी बाइक लेनी है? तो ये वीडियो यहाँ शुरू से आखिरी तक देखें और आपके सारे कन्फ्यूज़न दूर हो जाएंगे। हाय फ्रेंड, मेरा नाम है नवनीत, आपको दूंगा सही जानकारी इस वीडियो में। पहले तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मेरा पहले वीडियो को इतना पसंद किया और इतने कमेंट्स आए, इसलिए मैं ये दूसरा वीडियो बना रहा हूँ। वैसे तो मार्केट में बहुत सारी गाड़ियाँ हैं, लेकिन मैं इस वीडियो में ज़्यादा एवरेज देने वाली तीन गाड़ियों के बारे में बताऊंगा। Bajaj platina ही क्यों? तो आपको बता दूं कि ऑन रोड अभी के टाइम में bajaj platina ही सबसे ज़्यादा एवरेज देती है। इसके पार्ट्स भी आराम से हमेशा मिल जाते हैं। सर्विस के मामले में Bajaj को मैं नंबर वन मानता हूँ। Bajaj का कस्टमर केयर भी काफ़ी अच्छा है। अगर आपकी कोई कंप्लेंट है तो वो तुरंत जितनी जल्दी हो सकती है वो पूरी करते हैं। और Bajaj का नाम का भरोसा भी। हीरो की गाड़ी, हीरो की गाड़ी के हर साल नए नए मॉडल आते हैं और पुराने मॉडल के सामान मिलना बंद हो जाते हैं। ऐसे ही मेरा एक एक्सपीरियंस मैं आपको बताता हूँ कि मेरे पास हीरो सुपर स्प्लेंडर 125 2012 का मॉडल था। एक साल बाद ही वो उसका दूसरा मॉडल आ गया और सुपर स्प्लेंडर का वो, वो वाला मॉडल बंद हो गया। अब उसका सामान कहीं नहीं मिल रहा था। कई शोरूम और पार्ट्स सेल्स करने वाली दुकानों पर भी गया, पर उनके पास पार्ट्स था ही नहीं। उनका कहना था कि यह मॉडल बंद हो गया। आखिरकार मैं परेशान होकर ढाई साल में ही गाड़ी बेच दी और मुझे उसकी कीमत भी अच्छी नहीं मिली। उसका एवरेज भी पैंतीस चालीस ही क्या था, इसलिए मैंने भी सोचा कि बेच ही देते हैं। एक साल बाद ही हीरो ने दूसरा मॉडल ला दिया और उस मॉडल का सामान फिर मिला ही नहीं। जबकि Bajaj में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आती, सामान आराम से मिलता है। अब bajaj platina ही क्यों, तो सबसे बड़ा कारण था एवरेज। आपको एक एग्जांपल देता हूँ कि मान के चलिए आप एक महीने में पाँच हज़ार किलोमीटर गाड़ी चलाते हैं और Platina देती है आपको कम से कम भी मान लें तो अस्सी का एवरेज। लगभग आपको पूरे महीने में बासठ लीटर पेट्रोल लगेगा। आज के टाइम में, आज की तारीख में लगभग चौहत्तर रुपये लीटर प्रति लीटर का पेट्रोल का रेट है। और इस हिसाब से आपको पूरे महीने में बासठ लीटर पेट्रोल को अगर इंटू करते हैं सेवेंटी फोर से, तो चार हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये का पेट्रोल लगेगा। अगर यहीं पे ऐसी गाड़ी गाड़ी चलाता जिसका एवरेज चाल पैंतालीस से पचास भी होता एग्ज़ाम्पल के तौर पे, तो भी आपको अगर पचास का एवरेज होता तो ज़रा सोचिए आपको सौ लीटर पेट्रोल यानी सात हज़ार चार सौ रुपये का पेट्रोल हर महीने लगता। इस प्रकार देखा जाए तो आपका हर महीने की बचत सत्ताईस सौ पचहत्तर रुपये हो जाएगी अगर Bajaj platina चला रहे हैं। ये बचत ही सेविंग होती है। आप तीन साल में लगभग एक लाख रुपए बचा लेंगे। इसमें दूसरी विशेषता है दस हज़ार किलोमीटर पे ऑयल चेंज करना। मैं पाँच हज़ार पे ही रिकमेंड करूँगा। आज भी कई गाड़ियाँ हैं जिसमें दो हज़ार किलोमीटर पे ही ऑयल चेंज कराना पड़ता है, जिसमें सर्विस के खर्चा लगभग तीन सौ से पाँच सौ रुपये आ जाता है। ये भी आपकी बचत है। आजकल ना Bajaj platina का एवरेज सेट करने के लिए एक मशीन भी आई है, उसकी मैं फ़ोटो दे रहा हूँ। अगर उससे एवरेज सेट कराते हैं तो इसमें कोई वो नहीं है कि अंदाजे से सेट कर रहे हैं वो। उनको मशीन में पूरा टेस्ट होता है और उस हिसाब से सेट करते हैं, तो उसके कारण एवरेज बहुत अच्छा मिलता है। तो सेविंग भी पैसे कमाने जैसा ही होता है। और कोई कारण है जैसे ग्राउंड क्लियरेंस अच्छा है, बड़े स्पीड ब्रेकर में इंजन टकराता नहीं है, ऑफ रोड में जर्क नहीं लगते हैं, सस्पेंशन शॉकअप अच्छे हैं। अब किसी को Bajaj की बाइक लेनी नहीं है और कसम खा रखी है तो दूसरी बाइक है टी वी एस की hundred sports star star city करके कुछ आती है। और अगर हीरो के ही लेना चाहते हैं तो हीरो डीलक्स के नाम से आती है। इसका एवरेज भी काफ़ी अच्छा है और मेंटेनेंस भी कम ही है। बाकी अगर आपको और कुछ क्वेश्चन और सवाल हों तो आप ज़रूर पूछिएगा। और मेरा यह वीडियो को लाइक और शेयर करें कि कुछ अच्छे लोगों को जानकारी मिल जाए कि क्या फ़ायदे हैं गाड़ी चेंज करने से या ज़्यादा एवरेज वाली गाड़ी लेने से। धन्यवाद दोस्तों, लाइक और शेयर ज़रूर करें। यदि आप और भी कोई इलेक्ट्रॉनिक सामान या कुछ भी चीज़ जिसमें आप कंफ्यूज हैं कि क्या लें और क्या ना लें, तो आप मेरे को ज़रूर मैसेज दीजिए और मैं ज़रूर आपको रिप्लाई करूँगा, क्योंकि मैं हर चीज़ों के बारे में काफ़ी रिसर्च करने के बाद सामान को परचेस करता हूँ। दूसरी चीज़, ऑनलाइन से सस्ता इलेक्ट्रॉनिक अपने शहर में कैसे ख़रीदें, इसका भी मैं आपको आगे वीडियो बनाऊँगा, तो एक बार आप उसे भी देखिएगा। और अगर किसी को जल्दी जानना है तो मेरे को मैसेज करें, मैं ज़रूर कमेंट्स करूँगा। Thank you, bye. अब वीडियो को ख़त्म करने से पहले अपने आप को आप सरप्राइज़ दें। वो कैसे, तो मैं आपको बताता हूँ। आप रोज़ के रूटीन में जो भी काम करते हैं, एक संडे या आपकी एक छुट्टी के दिन ऐसा काम करें जो बचपन में आपकी हॉबी थी। उस काम को उस दिन थोड़ा बोरिंग लगेगा शुरू में, लेकिन पूरे दिन करिए और देखिए आपको जो खुशी मिलेगी। और कई समय बाद, कई टाइम बाद, बहुत सा समय के बाद आप अपने आप से मिल पाएँगे। तो एक बार ट्राई करके देखिए, थोड़ा सिली लगता है, लेकिन करके देखेंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगी। धन्यवाद दोस्तों, इस वीडियो को शेयर और लाइक करें और बस आप लोगों का सपोर्ट रहेगा तो आगे और वीडियो बनाऊंगा। Thank you, bye.